यह साफ कर रही है वो साफ कर रही है मुदी साफ स्वच भारत का एलान करे हम एलान करे बगएर इस तलेंगाना के जो नाइनसाफियां अंधरा वाले करें उसको स्वच करने में ही लगे अभी वो होगा तो काम होगा लैंड देखो तमाशे में हाउजिंग देखो तमाशे में हर डिपार्टमेंट तमाशे में तो आज इन सब को सेटराइट किया जा रहा है और सेटराइट होने के बाद नतायद आएंगे तो आज जस तरीके से काम हो रहा है होता रहेगा मैं अब उर्दू जबान पे आते हुए स्पीकर साब चीपनेस साब ने वादा किया था कि उर्दू के तालख से एक मीटिंग बलाएंगे बात करेंगे और एक एलान आया कि तेलगू का कंपरसरी किया जाएगा बरावर हम उसका खेर मुखदम करते हैं तेलगू जबान बहुत अच्छी जबान उसकी इफादत करनी चाहिए उसको आगे बढ़ाना चाहिए लेकिन मैं कहूंगा कि उसके साथे साथ ये भी देखना चाहिए कि इस लुजूम की वज़ा से मुसल्मान स्टूडन्स का कोई नुकसान ना इसको इंप्लिमेंट करने से पहले मेरी एक अदबन दर्खास्त है कि आप एजुकेशन एक्सपर्ट को और माइनॉरिटी कम्यूनिटी से भी कोई लोगों को बुला कर दावत दे कर उनके व्यूस को भी आप हासिल करिए और उसके बाद इसको इंप्लिमेंट करिए ताके तेलगू भी फले फुले और उर्दू भी फले फले फुले उर्दू खतम होना नहीं चाहिए से लसानी फार्मूला चीप इनिस अब जानते हैं जिसमें लाजम है कि अपनी माधरी जबान में तालीम हासिल करने का एक शक्स को हक है अख्तियार है लेकिन आज वसे लसानी फार्मूला पे इंप्लिमेंट नहीं हो रहा है अर्दू के साथ जो नाइनसाफियां हो रही है इसके तालग से मैं चीप मिनस्ट साहब से दर्खास करूँगा कि आप एक मीटिंग बुलाईए मैं ये भी याद दिलाना चाहता हूँ कि चीप मिनस्ट साहब ने हैवान में ये वादा किया था कि सेपरेट डियसी करेंगे अर्दू के लिए आज कई बरस हो गए है अर्दू मदारस खस्ता हाल में है अर्दू मदारस जुबु हाली में है तो मैं सर आइनीड सम टाइम सर प्लीस सर अई रिक्वेस्ट साइनीड सम टाइम सर चीप मिनस्ट साब ने सतरह माच को ये का था बजट सेशिन में कि सेपरेट डियसी करेंगे अर्दू के लिए मैं दर्खास करूंगा कि साथ आप एक सेपरेट डी एसी करें हो रहा ये है साथ कि S.C.S.T.S. के जो रोस्टर सिस्टम के हिसाब से जो जायदादे हैं वो पुर नहीं हो रही है उर्दू मदारस खतम हो रही है मैं आउनरेबल स्पीकर साथ आप के जरीए ये भी बताना चाहता हूँ के चीप मिनिस्ट साथ के साथ जब हमारी मीटिंग हुई मेरी और असथ साथ की तो हमने ये का कि साथ सेल्फ फैनाइनसिंग जूनियर एंडिगरी कॉलेजिस रियासत में है जो कोई पैसा भरकर स्टार्ट कर दिया MPC, BPC या लेकिन अब उनके पास पैसे नहीं है टीचर्स की तनखा देने के लिए तो ऐसे 40 हैं तो चीप मिनिस्ट साथ ने एकाम दिया कि जितने ऐसे स्कूल्स है उनको ये रिजिदेंशल स्कूल माइनारिटी के जो है उनके तरफ जम कर दीजिए और सेल्फ फैनांसिंग कॉलेजिस की जितनी भी पैसे है वो सारे के सारे पैसे माइनारिटी वेलफर डिपार्टमेंट से दिये जाए इसके लिए मैं मुबारक बादी देता हूँ ये शेर हैदरबाद का नहीं ये अजलाका भी है कई मेरे MLS कॉलेग्स बोलेंगे कि उनके कॉंस्टनसी में भी सेल्फ फैनांसिंग कॉलेज है और वो परेशान है तो मैं कहूंगा कि ये गुड नियूज है एलान है कि चीफ मिनिस्ट साब ने एलान किया हमारे को मीटिंग में कि उसको भी करेंगे और ये भी कहूंगा कि अर्दू वालों के लिए बहुत बड़ा एक एलान चीफ मिनिस्ट साब ने इस एवान में आज करने का वादा किया कि खंबम डिस्ट्रिक एक डिस्ट्रिक है जहांपे अर्दू दूसरी सरकारी जबान नी है तो सीम साब ने कहा कि मैं आहसेमली में एलान करूँगा कि रियास्त टेलेंगाना में और सारी रियास्त में अर्दू को दूसरी सरकारी जबान का मौखव दिया जादा ये भी एक अपने आप में बहुत कामियाब है मैं मौतरम चीफ मिनिस्ट साब से और हमारे डिप्टी चीफ मिनिस्ट साब कडियम स्रीहरी साब से एक दर्खास करूंगा कि महरास्टरा करनाटक में सर अर्दू के लिए एक सेपरेट कमिशनर और डिरेक्टर अफ स्कूल होता है महरास्टरा में करनाटक में मैं आप से रिक्वेस्ट करूंगा अर्दू को कोई नहीं देख रहा है साब आज लोग बोलेंगे कि अकबर साब अर्दू में कर रहे हैं तखरीर हाँ आंधरा परदेश जब था अर्दू में अगर बोलता तो कोई समझते नहीं थे लेकिन चीफ मिनिस्टर साब या ऐसे हैं जो अर्दू जानते भी हैं बोलते भी हैं इसलिए बोल रहा हूँ तो मैं कहूंगा सर अर्दू खतम हो रही है आप से मेरी रिक्वेस्ट है अगर ये एक काम हो गया ना साब तो ये आफिसर्स अर्दू के टीचर्स का सारी कमियां और जो कमजोरियां इसको देख ले सर कहेंगे सर मैं ये भी कहूंगा अर्टीर नोटिविकेशन में जो SGT के अर्दू के पोस्ट भी नहीं आए हैं साब और कई पोस्ट हैं तो मैं चीफ मिनिस्टर साब से दर्खास करूँगा कि एजूकेशन मिनिस्टर साब डिप्टी चीफ मिनिस्टर कड़ें ये किया गया है अब मैं ये अर्दू घर और शादी खानास पर भी आऊंगा तो मैं चीफ मिनिस्टर साब से कहूंगा कि शादी खानों की स्कीम ये बहुत अच्छी है मन्जलसी लाई थी गबड़ करकर लेकिन हो रहा ये है कि कम पैसा देते हैं आज एक दर्वादा लगता है तो नेक्स तियर एक विंडो लगती है तो आप आइडन्टिफाइ करिए कि ये साल ये बजट में ये चार शादी खानास को कम्पलीट करेंगे नेक्स बजट में चार को करेंगे तो इस तरीके से कम्पलीट होंगे और ये भी मैं कहूंगा कि कई शादी खाने ऐसे हैं जो बदमाशी का अड़ा बन चुके हैं उसको बंद करना चाहिए साल सारे नहीं सारे नहीं बहुत अच्छे हैं शादी खान बाद ऐसे हैं जो बहुत दूर है बना के रख दिये शराब नोशी हो रही जूवा हो रहा है वैसे अगर है तो वो शादी खानों को कनवर्ट कर दे स्कूल में ताकि हमाँ बच्चे पड़ सकें अगर यूज में हैं तो चलने दीजी हमको कोई वो नहीं है क्रिस्टिन फैनान्स कार्पोरेशन के तालख से भी कहूंगा के किस्टिन कम्यूनिटीज की भी मीटिंग होती रहती है और वो लोग भी हम से मतालबा करते है दावत इफ़तार में भी और कई चीज़े दिये गए है लोगों को दावत इफ़तार में जो कपड़े दिये गए है और हर साल इसमें जो इदाफा हो रहा है इसके लिए भी मैं हकुमत का शुक्रिया दा करता हूँ और आखिर में एक एहम सबजेक्ट पर आता हूँ और वो एहम सबजेक्ट है तेलेंगाना वगबोर्ड सिर्फ तेलेंगाना वगबोर्ड के तालख से मैं चीफ मिनिस साब को सबसे पहले तो ये बोलूँगा कि वगबोर्ड के तालुख से आपने कल राज जो एगदाम किया है वो बहुत अच्छा एगदाम तेखीखात होनी चाहिए मालूम होना चाहिए हाउस कमेटी में बैठ कर मैंने रिपोर्ट तलब की तो रिपोर्ट में आया कि एक ड्रेवर की तनखा साथ हजार है सुप्रिटेंडन की तनखा असी हजार है और एक चपरासी की तनखा जाडू देने वाले की चालीस हजार है एक जो सिर्फ इनवर्ड एन आउटवर्ड में टपा लेता है उसकी तनखा असी हजार है ऐसा आलम है अगर मालूम हो जाए सब को तो सब बोलेंगे कई नोकरी ने हो ना वगबोड में नोकरी दे दो वापे जाडू देने वाले को भी असी हजार मिल रहे हैं और एक घर के चार-चार लोग पांच-पांच लोग दस-दस लोग यह सर मैं आपसे कहूंगा कि आपने बहुत अच्छा काम किया जरूरी था लेकिन उसके साथ यह कहूंगा कि वगबोड जो नया तश्कीर हुआ है यह इसमें देड़ मैने से शायद मेंबर्स है आप कारवाई करिए तेखिखात करिए हातियों को सदा दीजिए बरतरफ करिए उनको जेल में पहुचाईए जो लोगों ने वगबोड को लूट कर खाया है लेकिन उसके साथे साथ यह बोड के जो अराकीन है चेर्मेन है यह लोग तो अभी आया है इनके साथ आब एक मीटिंग करकर उनको कॉन्फिडिन्स मिले भी मलिक मुतशम साभ है उसमें असदुदीन ओवेसी साभ है उसमें आपके पाटी के मेलसी चेर्मेन भी है यह लोग ऐसा मैसूस ना करें किरे क्या हो रहा है लेकिन इसके साथे साथ काम हो जाए तो हम को किसी की मदद की जुरत नहीं है हम खुद अपने पैरों पे खड़े होकर अपने जिन्दगी के अंधेरों को नए उजालों में तबदील कर सकते लेकिन ऐसा नहीं हुआ आदिलाबाद में नंबर अफ इंस्टिट्यूट्स 4098 टोटल एरिया एन एकरेज सीम साव आप सुनके हैरत करेंगे टोटल एरिया आदिलाबाद में पुराने आदिलाबाद में 10,119 एकर्स 10,119 एकर्स और इंक्रोच्मेंट इंक्रोच्मेंट 9,189 9,000 इंक्रोच हो गया और जो है 930 करीम नगर टोटल इंस्टिटूट्स 2,685 टोटल एक्स्टेंड अप लैंड एकरेज 1,846 1,846 इसमें इंक्रोच्मेंट जो हुआ 60 एकर्स पर ये एक ही है मैं कहूंगा करीम नगर जहांपे ज़रा कम इंक्रोच्मेंट है लेकिन करीम नगर में क्या है कि जिन लोगों को लीज पे दे दिये लीज एक्सपार हुई किराया नहीं दे रहें लेकिन आज भी वो बैठे वे उनको किराया देना चाहिए अब हम आते हैं वरंगल वरंगल में 1,731 इंस्टिकूशन टोटल एकरेज 2,962 अंडर इंक्रोच्मेंट 12.37 खमम 1,991 इंस्टिकूट्स टोटल एरिया 534 एकर्स अंडर इंक्रोच्मेंट 143 नलगुंदा 2,215 2,215 इंस्टिकूट्स और टोटल एकरेज 5,300 जिसमें से 1,400 इंक्रोच्ट हो गया निजामाबाद 1,168 इंस्टिकूट्स 4,795 एकरेज 23 एकर ख़बजे में हैं और फिर मैभूब नगर प्लीज कंक्लूड प्लीज कंक्लूड सर मैभूब नगर 3,116 इंस्टिकूट्स है सर जिसमें 11,500 एकर्स मैभूब नगर में एकर्स टोटल हैं जिसमें सर 7,864 इंक्रोच्ट हो गया है सर अगरेज सर हम मेधक में आते हैं सर मेधक I want to bring to your kind notice सर मेधक मेधक में 3,695 इंस्टिकूट्स है टोटल एकरेज ऑफ वक्फ लैंड इन फर्स सर्वे सर इन फर्स सर्वे is 23,910 23,910 एकर सर जिसमें से खबजा किते पे हो गया है 23,782 पर जो है वगवट के पास सिर्व 128 एकर Now let us come to रंगारडी important district 14,785 एकर 14,785 एकर जिसमें से 13,480 एकर हबजा हो गए है सिर्व 1,304 एकर है है हैदरबाद में 1,725 एकर जिसमें से 1,470 एकर हबजा हो चुकी तो मैं ये तफसीलात आपके सामें रखते हुए ये सर्, मैं चीप अनिस्टर साफ से मतालबा करूंगा और honorable speaker साफ with your kind permission I want to make a request कि ये workboard और endowment ये दोनों सब्जेक्स ऐसे हैं जिसमें बहुत सारी बेखायदगिया हुई M.I.M. का जो rotation basis पर जैसा आज आया था next आएगा शायद after 17 तो मैं आप से दर्खास करूंगा कि हमारे जो slot में हमारे rotation में जो हमारा दिन जो आएगा उसमें work plans and endowment plans पे अगर हम discussion करेंगे सिर्फ उस पर तो शायद हम कुछ नतीजा निकाल सकें और इस वास्ते भी मैं कह रहा हूँ क्योंके अब जो revenue department में जाकर तैखिखात कर रहा है तो वो तैखिखात होने के बाद में कई चीजें सामने आएंगी मैं C.M. साब से ये भी कहूंगा कि ये reconciliation of lands जो हो रहा है उसमें भी work board को करना चाहिए मैंने जो तफसीलात आपके सामने रखी है ये तफसीलात ये तफसीलात first survey की है second survey में और निशान देई हुई है जैसा मैंने कल का आप से लैंको के तालुख से मेरे पास लैंको का भी जीयो है ये रिपोर्ट भी है आप मंगा सकते है पूरी तफसीलात है मेरे पास तो इस वक्त कम है इसलिए मैं हकुमत से यही दर्खास करूँगा कि आज आपने जो जो फैसले लिये हैं इस पर गोर करें और ये भी कहूंगा सीम साब से हमारे निजामबाद के मिनिस्टर साब भी है बड़े पहाड की दरगा का जो हुंडी होती है उसमें दो कौर लुपी आते हैं साब और वो वगवोर्ड नहीं छुडा सकी मिनिस्टर साब से मैं दर्खास करूँगा मिनिस्टर साब से कि आप इंटेवीन करकर उसको छुडाइए साब वगवोर्ड के पास पैसा नहीं बड़े पहाड का जो हुंडी होती है वो और मैंने अख़वारात में पढ़ा कि चीफ मिनिस्टर साब ने जहांगीर पिरा की दरगा के लिए 80 कौर का एक पैकेज का इलान किया है तो मैं चीफ मिनिस्टर साब को मुबारक बात देता हूं और जहांगीर पिरा के साथे साथ मैं कहूंगा कि बड़े पहाड की दरगा हो या फिर हमारी दरगा यूसिफाइन हो इस दरगा का और आप जानते हैं कि हज़द बाबा शर्फदीन साब की पहाड़ी बहुत बड़ी दरगा है इसके लिए इसके रैम की तामीर के लिए हमने वगबोर्ड में मनजूरी दी है वोच सीम साब के पास फाइल है दो कोड में रैम बन जाएगा उसको मनजूरी दी जै और मौला अली का पहाड़ आप जानते हैं सीम साब मौला अली का पहाड कितना मुखदस है शियाओं के लिए उसके लिए जी-ह-म-सी से हमने पांच कौर में आदा रैम बनाया है अब वो उपर जाने के लिए जईफ लोगों को गाड़ी में मौला अली तक जा सकते हैं ये शियाओं के लिए बहुत मुखदस मुख़ा में वहाँ जाते हैं हम भी सुनी भी जाते हैं तो महां रैम के लिए 20 कौर लुपिय का इस्टिमेट बना है वो भी आप मैनौरिटी विलफेर को अगर बोल देंगे तो आप 20 कौर अब देने की दुरत नहीं है दो दो कौर तीन कौर साल में देंगे तो एक रैम बन जाएगा मौला अली के पहाड के लिए मुसाफिर खाना जो शियाओं के लिए उसके लिए और मैं ये भी कहूंगा कि तेलेंगाना में जो दारतलमारूफ है वो बहुत एहम है दारतलमारूफ आज नेगलेक्टिड हो गया है मरकजी हुकूमत ने बजट को कम कर दिया है आप आपके आफिसर्स को बोलिए के दारतलमारूफ का दौरा करें डिप्टी चीप मिनिस अज़ाब महमुद अली के साथ महमुद अली साथ मैं भी चलता हूँ जाकर देखकर उन से बात करकर हमारे बजट में से कुछ देना है तो देंगे और जितने मैनस्क्रिप्स है उसको डिजिटलाइस कराएंगे ये वक्त का तखादा और जरूरी है आखिर में मैं कहूंगा कि सीम साथ आपने मक्का मस्जिद को मनजूरी दी है मक्का मस्जिद के साम में निजामिया तीबी कालेज है पुराना है एक मेडिकल एजुकेशन वाहिद है जो अर्दू में है आज वो इमारत मगदूश है पानी टपकरा है कभी भी गिर जाएगी इस मरतबा नहीं तो एंड़ा बजट में वो रिस्टोरेशन आफ डैट निजामिया तीबी कालेज के लिए एक आर्दस काल लुपी अगर आप आइंदा बजट में देंगे तो हम उस अमारत की भी हिफाज़त कर सकेंगे और मल्टी सेक्टर डवलिप्मेंट प्रोग्राम के लिए मैं कहूंगा कि सारे रियास्तों में भी अगर इसको करेंगे और फिर मेरे पास तफसीलात हैं और वक्त नहीं है तो मैं आपसे यही कहूंगा कि सारी बाते मैंने आपके सामें रखी है वगबोट के तालुख से एंदा करेंगे आखिर में ये कहूंगा कि C.M. साब आपने इस हैवान में इलान किया था कि फलखनुमा और चंचलगुडा डिगरी कालेच के लिए 20 कौर जारी करेंगे उसका जीयो भी अब तक जारी नहीं हुआ है अगर वो भी अगर जारी हो जाता है तो बहुत अच्छा होगा आखिर में ये कहते हुए मैं खतम करूंगा कि ये हुकुमत हर किसी को एक नजर से देखती है हर किसी को एक ही नजर से देखकर काम करती है और मुझे यखीन है कि जो जो वादे किये गए हैं वो पूरे होंगे और मैं ये भी कहूंगा कि मुझे यकीन है कि आपने जो वादा किया है बारा फिस्ट ताहफुजात का मुसल्मानों को वो भी जरूर हम कोशिश करेंगे और जल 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 उसको हासिल करेंगे ताफुजात जब मिलेंगे मिलेंगे लेकिन मैं यह कहूंगा कि अन पार विद S.E.N.S.T. जो है इसको अगर इंप्लिमेट कर देंगे तो यही सबसे वड़ी कामिया भी होगी मैं चीफ मिनिस्टास हाफ से कहूंगा कि S.E.S.T.s के पासिंग मार्क्स भी कम है उसको भी आप गोर करें क्या माइनौरिटीज को भी वोई लेंट पे ला सकते हैं मैं हकुमत सीम साब का आकिर में मैं शुक्रिया अदा करूंगा कि सारे हिंदुस्तान में वाहिद रियास्त है तेलेंगाना रियास्त और ये चीप मिनिस्टर जिन्होंने मरकजी हुकूमत को लेटर लिखा हमारे मुतालेवे पर के निट के एक्जाम को अर्दु में भी कंड़क करना चाहिए ये हो गया है और ये कामिया भी हमारी रियास्त की है मैं सीम साफ से कहूँगा कि आपने वादा किया था इस आईवान में कि सरकारी मुलाजमत के जितने भी तखरूरात होंगे उनके अम्तिहानात अर्दु में भी मुनख्ध करेंगे मैं आप से दर्खास करूँगा कि इसका भी जियो अगर निकाल ले कि जितने भी क्योंके जब तक जबान को रोजगार से मर्बूत नहीं करेंगे तो जबान जिन्दा नहीं रहेगी तो आज हम को अर्दु को रोजी और रोटी से जोड़ना होगा तो अर्दु खायम रहेगी सरकारी तखरूरात किसी भी महकुमे में होने सहत में या कई पर अर्दु में भी अगर होंगे तो इस से फाइदा होगा इसका भी ऐलान करिए चाहे पॉलिस के तखरूरात हो सहत के हो कोई भी महकुमे के हो सरकारी तखरूरात का अम्तिहान अर्दु में भी होगा जितने competitive exams है चाहे M set हो, law set हो कोई भी set हो वो भी exam अर्दू में भी हो जाए तो अर्दू मीडियम के बच्चों को भी आगे बढ़ा सकते है क्योंके तेलगू में होता है हिंदी में होता है, इंगलिश में होता है अर्दू में नहीं होता है हमें उम्मीद है कि आपकी ख्यादत में ये सारा अर्दू के साथ भी इनसाफ होगा जब मैं चीफ मिनिस्ट साब का ममनून हूँ कि हर वक उन्होंने हमको वक दिया हमारे मसाइल से वक्फियत हासल की, आगाही हासल की और उस पर मुझबत रदे अमल करते हुए उन मसाइल को हल किया मैं हुकूमत का, उनके मिनिस्टर्स का और सारे लोगों का शुक्रियादा करता हूँ कि हम जो हर वक्त महसूस करते थे कि हमको दूसरे दर्दे की शेहरी की तरह देखा जाता है हमारे मसाइल पे तौज़ नहीं दी जाती है हमसे नाइनसाफी होती है लेकिन आज वैसा नहीं है हम भी बरावर के है हमको भी इनसाफ मिल रहा है हक मिल रहा है मैं आप सब का शुक्रियादा करता हूँ स्पीकर साब ने जो वक्त दिया है सबर के साथ मुझे सुनने का जो मौखा दिया इसके लिए मैं आपका शुक्री आदा करता हूँ